आपका हार्दिक स्वागत है गुरु अपनी राशी छोड़ धनू राशी में प्रवेश करेंगे जानिये कैसा रहेगा इस राशी परिवर्तन से आपका दो हजार बीस साल 2020 की सुरूआत होने को है और आने वाले साल को लेकर इनसान भहुत कुछ सोचता है वह कई सारी योजनाय भी बनाता है इसके साथ ही हर किसी में ये जानने की इच्छा होती है कि उसका आने वाला समय कैसा रहने वाला है और क्या हो सकता है बता दे की आने वाला साल बहुत से ग्रह अपनी राशी परिवर्तन करेंगे उसमें से एक गुरू भी है आज मैं आपको बता रहा हूँ 2020 में इस राशी परिवर्तन में गुरू के राशी परिवर्तन में आपका आने वाला साल कैसा रहेगा 30 मार्च 2020 में गुरू अपनी राशी धनू को छोड़कर शनी की राशी मकर में प्रवेस कर जाएंगे इस राशी परिवर्तन में 12 राशियों पर असर पड़ेगा मेज से लेकर मीन तक की राशियों पर इफेक्ट आएगा आईए जानते हैं गुरू का राशी परिवर्तन आपके जीवन पर 2020 में क्या अशर डालेगा मेश राशी नए साल में आपको गुरू का आशिरवाद मिलेगा यानी कि गुरू ग्रह का ये राशी परिवर्तन आपके लिए शूभल लेकर आएगा कारे छेतर में तरक्की मिलने के आसारे करियर में उन्नती होगी यदि जॉब की तलास कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको जॉब मिलेगी वरश राशी गुरू की चाल से आपको मिला जुला प्रवाव देखने को मिलेगा साल की सुरुआत में आपका मन बेफजूल कारियों में उल्जा रहेगा जिसे आपकी तरक्की और कारियों में बाधा उत्पन हो सकती है थोड़ा समल के रहे 2020 आपके लिए मिला जुला रहने की संभावना है मितुन राशी गुरू की चाल से आपको सुप फल प्राप्त होंगे इससे आपके विवाई जीवन में खुशियां आएगी यदि डिवोर्स का केस चल रहा है तो उसका समाधान होने की संभावना है यदि आप लव मेरीज करना चाते हैं तो लव मेरीज के भी योग बनेंगे करक्राशी संतान पक्च को सुख मिलेगा सिक्षा के छेत्र में जुड़े लोगों को सपलता मिलने की उम्मीद है करियर में भी सपलता मिलेगी जौब तलास कर रहे है तो जौब आपकी लग जाएगी सीरासी नए साल में स्वास्त कम साथ देता नजर आएगा स्वास्त संबंदी समस्याएं हो सकती है गुरू 2020 में आपकी बोड़ी पे आपको इफेक्ट करेगा आपके शरीर को लेकर आपको चिंता रहेगी चत्रु आपके कारियों को खराब करने की कोशिश करेंगे और आपको नुकसान हो सकता है तो आप संबल कर रहें कन्या राशी गुरू का गोचर आपके लिए लाबकारी साबित होगा सुक्सुई दाओं में व्रद्दी होगी सेहत आपकी खराब रह सकती है सेहत का आपको बहुत ध्यान रखना होगा एक्सिडेंट का भी योग बनेगा संबल कर रहें और एक उपाय बता रहा हूँ एक्सिडेंट से योग बचने के लिए प्रती दिन जो है बजरंग बान का पाड़ करें सिर्फ पुरूसों के लिए है महिलाए हनुमान चालिसा का पाड़ करें तो उन्हें फायदा होगा तुला राशी गुरू के गोचर से साल 2020 में कई यात्राय करना पड़ सकती है यात्राय आध्यात्मिक भी हो सकती है पारिवारिक भी हो सकती है और बिजनेस से रिलेटेड भी हो सकती है कड़ी रिस्तों में तनाव उत्पन होने के आसार है आसपास आसपडोस, बोस, पदी-पत्नी, परिवार आपस में कोई विवाद हो सकता है 2020 में बिलकुल समल कर रहे वरश्चिक रासी गुरू के राशी परिवर्तर में आपको अच्छे परिराम देखने को मिलेंगे धन प्राप्ति के नए इस्तरोत कुलेंगे वानी पर सहियम रखे प्रापर्टी में निवेश करेंगे तो बहुत फायदे मंद होगा धनू राशी इस राशी के जाटकों के लिए गोचर शांदार रहने वाला है जिस कारे में हाट डालेंगे वहां सपनता मिलेगी आपको मंचाई नोकरी मिलने के भी योग बन रहे हैं मकर राशी गुरू का गोचर आपके खर्चों में बड़ोत्री की त इसे रोकना यदि आप है तो आप विश्नु सास्तर नाम का पार्ट करें आपको फायदा होगा कुम्व राशी गुरू का गोचर आपके अपने करियर में आपको सफलता दिलाएगा आर्थिक इस्तिति पहले से जादा मजबूत होगी आपको फायदा होगा प्रापर्टी म अच्छी रहने की समभावना है घर परीवार में मांगलिक कारी समपन हो सकते हैं रुके उए कारी जैसे विवा नहीं हो रहाया घर में किसी का जीवन में किसी तरह की समस्या हैं और परिशान है तो आप साइं अनपुर्णा सोशल फाउंडेशन पर वास्तु जोति से वं तंत्र परामर्ज के लिए संपर्क कर सकते हैं मेरा फैस्बूक पेज वास्तु गुरु मनिश साइं के नाम से मेरा यूट्यूब चैनल गुरुदेव टीवी के नाम से लाइक कीजिए स जल्लिवाद आपका दिन शुभ हो जोतिश विशेशक्य आध्यात्मु गुरु श्री मनिश साइं जी स्रामर्ष के वं वास्तु वस्त के लिए संपर करें साइं अन्यपुन्ना सोशल फाउंडेशन 156 सयोव विहार पामडियकला भूपाल मधिप्रदेश 4-961-7950-498 94251-50498